इस प्रफ़ाइब और दोस्तों यह नहीं प्रोप्राइब पर यह ने इन प्रफ़ाइब पर तो यहूद्ट यहां दोस्तों के आपको धीज़ा पड़ नूज भी पड़ा तो मुझे भी बिश्वास नहीं हो रहा था कि आखरी यह नूज है क्या क्योंकि बहुत बड़ी पर आपसे बात कर लेता हूं तो दो बहुत बड़ी खबर है और एक वर्कर के नात्रे अकर गल्फ कंट्री से ट्रावल कर तो ये विडियो जादा से ज्यादा सेर करें ताकि उनको जानकारी मिल जाया । क्योंकि बड़े लोगों को दोस्तों ट्यूटर के माध्यम से और भी बहुत सारे सोसल मीडिया के माध्यम से मेल के तुरूफ ओलोफ तक यह ख़बर पहुंच जाता है बड़े अब इसमंद्राले भी आप लोगो एडवाइज जारी किया था दुबवाइज जारी किया था अपना जो टिकट है या पासपोर्ट है या वीजा है कोपी अपने सोशल मीडिया पे भूल से भी सेर नहीं करना तो ऐसे ही मामला आया था दोस्तों पांच छे दिन पहले एक भाई जो दुबाई घुमने जा रहे थे मतलब अपने फैमिली के साथ साथ लोग तो थे दोस्तों ओ अपना टिकट क्या किए कि अपना second media पे डाल दी अब उस टिकट के माध्यम से दोस्तों जितने fraud करने वाले लोग हैं उनका नमबर क्या निकाल कि उनका जो जैसी वह एरपोट पहुंचते हैं साथवों तो पता चलता है कि उनका टिकेट कैंसल कर दिया गया और जो रिफन्ड का पैसा हुँ अपने एकाउंट में ले लिया है बाद में दोस्तों उनको वापस अपना घर वापस आना पड़ा जाना था दोस्तों दुबई यह चले सिधा घर इसलिए आप इस बात का लाजिम खयाल रखें दूसरा जो सबसे इंपोर्टेंट अपडेट है दोस्तों जैसा मैं वीडियो में दिखाया एक कास्मीर की लड़की है जो अधर कंट्री से ट्रावल कर रही थी ठीक है उनको बताया गया दोस्तों और बहुत सारी लोगों के साथ इस तरह के घटना घटा है एक्चुली कि कोई भी अगर नया पोड़क्ट आप हो तो सिल पैक होता है यानि वह सारा सामान अगर वह प्लास्टिक में खौबर में अच्छी तरीके से पैक है जैसे दुकान आपको देती है तो ऐसा अगर आप लगेज बैग में लेके आओगे तो लोग जो कॉस्टम डिपार्टमेंट दोस्तों आपको रोक सकती है उसका पूछ सकती है अब यह देख सकते हो वीडियो में कैसा है थैला का बिल पूछा जा रहा है आप समझ सकते हो इसलिए इलक्रोनिक समान का बहुत सारे लोगों के साथ इस तरह का घटना घट रहा है यह एरपोर्ट पर वो लोग पैकिंग है अगर आप खोल के लाते हो मतलब जैसा लगेगा कि यह यूज किया हुआ है तो अतना प्रॉब्लम निये इसलिए कोई भी निया समान अगर ले करा रहा हो दोस्तों तो उसका लाजिम बिल रखे तो आपके साथ भी बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है